बसकार दोस्तों सब्सक्राइब को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबेक है कोई सजेसिंग है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर पता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुर यही नंबर है हमारे सिर्फ जहां पर कर सकते हैं इस्टाग्रम पे जरूर कर लिए एक फुल लेंट मौक दिस्कस करेंगे जो इर्थ नंबर है इससे पहले के वीडियो भी अपलोड हो चुके अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उनको जरूर देख लीजेगा आपके लिए कि हमारा जो टेलिग्राम चैनल है इसको आप जोई कर सकते हैं यहां पर हमारे तुवारा आपके एक्जाम से रिलिवेट जो पिक्चर होते हैं जो पीडियेफ होते हैं वो शिर किया जाते हैं जो कि completely free है और यह आपको काफी help करेगा आपकी तैयारी में तो आ हमारे कुछ paid groups भी चलाए जा रहे हैं अगर आप उनको जॉइन करते हैं तो यह one stop solution आपके तैयारी के लिए साबित होते हैं इन groups के बारे में जाधा जानकारी लेने के लिए जो numbers दिये गए हैं screen पर इन पर आप call कर सकते हैं description box में भी details दी गई हैं उसमें जाकर आप जो हमस विश्य है भारत के सविधान की राज्य सूची में नहीं है तो देखें जो वन है यह राज्य सूची में नहीं है दरहसल हुआ क्या था जो 42nd amendment हुआ था constitution का जो कि हुआ था आपका 1976 में इसके द्वारा जो वन थे उनको राज्य सूची से मूव करके concurrent list यानिके समवर्ती सूची में डाल दिया गया था तो अब जो forest है वो समवर्ती सूची के अंतरगत आते हैं तो इसका जो answer है वो आपका C हो जाएगा चलिए next question क्यों चलते हैं पूछा गया है कि कौन सा युग में जो है सही सम्मेलित नहीं है कुछ आर्टिकल दिये गए है और उनका subject आपको दिया गया है तो देखिए राज्चे का महा अधिवक्ता अनुचित 165 ठीक है तो यह सही है उसके बाद देखिए पूछा गया है कि अनुचित जन जातिया तो अनुचित देखिए 341 नहीं यह हो जाएगा अनुचित 342 ठीक है उसके बाद जो अनुचित जातिया है वो दर तो जो आंसर है क्योंकि गलत पूछा गया तो B हो जाएगा इस question की बात करते हैं पूछा गया है जब 1946 में अंतरिम सरकाल का गठन हुआ था भारत के आजाद होनी से पहले जब यह हो गया था कि अब भारत को सोतंतर्ता देरी जाएगी तो एक अंतरिम सरकाल का गठन हुआ था पूछा गया है कि इसमें खाद और क्रिशी विभाग किसके पास था तो देखिए जो डॉक्टर राजंदर प्रिश्टास थे इनके पास यह जो आप कह सकते हैं फूड और एग्रिकल्चर का पॉर्टफोलियो था इसके अलावा जो जवार नार नहरो थे इनके पास थे राष्ट मंदल संबंध और विदीशी मावले जग जीवन राम के पास श्रम विभाग था और जो विधी विभाग था वो जोगेंदर नात मंदल के पास था ठीक है तो हमारा यहां से आंसर हो जाएगा D पूछा गया है कि भारती समीधान के कुछ लक्षण है वो हमने किन देशों से लिया है देखे हमारा जो Constitution बना था उसमें हमने क्या किया था कि अलग अलग देशों के Constitution को बहुत अच्छे से जाचा परखा था और फिर उनके जो qualities भारत के संदर में fit बैटती थी उनको भारत के context में modify करके जो है ले लिया गया था तो कई बार यह कुछ पूछा जाता है कि हमारे जो Constitution में अलग-अलग आप कह सकते characteristics है वो हमने कहां से अडॉप्ट की है तो देखे एकल नागरिक्ता तो यह देखे बिटेन से लिए गई है सही बात है इसके बाद है कि समवर्ती सूची और अस्ट्रेलिया से लिए गई है यह भी बात थीक है आप अपबंद जर्मनी से लिए गई है यह भी ठीक है मूर अधिकार देखे यू एस से यानि कि यूनाइटर स्टेट ऑफ अमारिका से लिए गए है तो सही नहीं है पूछा है तो D हमारा आंसर हो जाएगा निश्करशन की बात करते हैं अनुच्छेत 3 के बारे में देखे पूछा गया है देखे जो हमारा अनुच्छेत 1 है वो भारत का नाम के बारे में भारत एक यूनियन है इसके बारे में हमें जानकारी देता है जो अनुच्छेत 2 है वो ये बताता है कि जो संग सरकार है वो किसी नए राज्य को भारत में शामिल करेगी तो क्या कुछ कैसे होगा जो नोचे तीन है वो दरहसल नए राज्यों के बारे में नहीं बलकि भारत में जो और लेडी ही राज्ये अभी हैं उनके बारे में बात करता है ये कहता है कि जो केंद्री सरकार है वो दरहसल जो फिलाल existing states है उनमें से किसी हिस्से को बहार निकाल सकती है और एक अलग थाप अएतंग के स्टेहरं के बहुत जादा पावर नहीं है की केंद्री सरकारी जो है अंतिम नियुक्ति यह प्रद हिस क्या होती है और पावर होती है निर तो एक यूनियन है, ठीक है, इसमें क्या होती है, जो यूनिट होती है, उनको जो केंद्र है, वो अपने हिसाब से तरोड मोरोड सकता है, नाम चींज कर सकता है, अब आते हैं क्वेशन की तरफ, पूछा गया है, किसी राज्य की छेत्र को बढ़ा सकेगी, सही बात है, किसी उप्शन हो जाएगा, वो सी हो जाएगा, नेश को फूछा गया है, जो लोक लिखा समीति है, वेरी इंपॉर्टेंट ये कमिटी है, पबलिक अकॉंट इसको बोलते है, इंग्लिश में, पूछा गया है, इसका जो गथन किया गया था, वो किस अधिनियम के अंतररगत किया और साथ सदस्य राज्य सभा से लिए जाते हैं तो बी आपका अंसर हो जाएगा चलते नेक्ट कुछ पूछा गया है कि कुछ परधान मंत्रियों के नाम दिये गए है पूछा गया कौन सा जो है बिना किसी राज्य का मुख्य मंत्री बनी सीधे ही परधान मंत्री बन गए थे ठीक है तो यह देखे चंदर शिक्खर है तो सी जो है इनका अंसर हो जाएगा नेश्करिशन की बात करते हैं पूछा गया है कि जो पंजशील सिधान्त है ठीक है अब स्टीटमेंट्स कुछ सिधान्त इसके अंतर रखे गए थे तो सबसे पहला तो इसमें क्या था एक दूसरे के आंतरिक मामलों में पारसपारिक अहस्त शेप सही बात है एक दूसरे की भूभाबगी जो अखंडता है और प्रभूता का पारसपारिक सम्मान है ये भी ठीक हो ठीक है तो यहां से जो हमारा आंसर है वो हो जाता है चलते निक्सकोशन की तरफ पूछा गया है भारत की समीधान से संबंदित निमलिकत युगमयों में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है वन किस में है मैंने आपको भी बताया समवर्ती सूची में है ठीक है उसके बाद इलेक्टरिसिटी है ये भी समवर्ती सूची में आता है पासपोर्ट वीजा संग्य सूची में है सही बात है इंडिस्ट्री राज्य सूची में है ये भी बात सही है तो यहां से देखिए भी हमारा आंसर हो जाएगा नेश कुशन की तरफ चलते हैं पूछा गया है विद को दोब्दों में है यह आपको बिताना है तो देखिए यह करते हैं भारत के राष्ठपती देखिए पॉलिटी में पढ़ियेगा तो अधिकतर जो रिपोर्टों होती है उनको जो संसद के सदनों के पटल पर रख जाता है वो रास्टपती के दुवारा भारा ही रखन वेकिह उन्य सताबदी के आंदोलन को जenda के वितलव estie, pada 19 वे वेशक सरकार कुछ यही हमारी सत्रू है उनको लगता था जो महाजन हैं उनकोचा सुध कहते हैं और जो हबल्डार है जो अममें परिशान करता है यहीं लोग दरसल हमारा बुरा कर रहे हैं और उस टाइम पे उनको इतना भी नहीं पता था कि भारत अगर आजाद हो जाएगा तो हम लोग स्वतंत्र हो जाएंगे हमारी समस्या ठीक हो जाएगी उनको बस इतना लगता था हमारा लगाना आप कम कर दीजिए याना हम लोगों को सोशन मत कर दीजिए तो आर्थिक मांगे ही दरसल सीमित थी इन आंदोलोनों में एक बड़ा व्यापक रूप ये आंदोलोन अक्तियार नहीं कर पाये थे वहीं 20 शती में देखिए लोगों के अंदर क्या है जागरुकता आ गए थी को पता चल गया था कि दरसल यह जो उपनिवेशिक सत्ता है यह हमारे दुखों को कारण है और जब तक हम भारत को आजाद में करा लेंगे तो मूल समस्या जो है खतम नहीं होगी आप क्योंकि आप 1857 के टाइम पूछा है तो यह देखिए 19 सताब्दी के आंदलोनों के बारे में पूछ रहा है तो यहाँ पर देखिए उपनिवेश वाद इन आंदलोनों का लक्षय था ठीक है तो जी नहीं मैंने आपको अभी बताया कि जो महाजन इंस्पेक्टर हवलदार यही थे संगोशों को विशिष्ट और सीमित उदेशों के लिए नर्देशित किया गया था सही बात है मांग लगबग पूरी तरह आर्थिक मुद्धों पर केंदरित्थी ठीक है और आंदोलन जो विदेशी बागवान होते थे और जमीदार होते थे उन्हीं के खिलाब नर्देश पूछा गया है कि 1955 का अवद सत्र हुआ था काफी फेमस है इसके दुर्ण कॉंग्रेस का अध्यक्ष कौन था ठीक है तो देखिए जो यून धेबर थे यह तरहसल उस ताइम पर जो अध्यक्ष थे और यह इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि इस ताइम पर जो भारती समाज क्या है इसके लिए संकल्प लिया गया था कहा गया था कि समाज का सवरूप होगा वो कैसा होगा समाजवादी होगा सोशलिस्ट टाइप की विचार धारा से उस समय भारतिये काफी परभावित थे तो यहां से हमारा आंजर हो जाएगा सी नेश कुषिन की बात करते हैं इस से पहले क्या हुआ था जो अगस्त 1907 था इसमें एक गोशना जो है बिटिस सरकार के तरफ से की गई थी और इसमें इनों ने कहा हम भारत में धीरे धीरे एक जिम्मेदार सरकार लेकर आएंगे लेकिन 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 लाएंगे बिटिस सामराज्य के अभिन बात करते हैं कि फिर कौन सा एक्त आया तो जो भारत सरकार अधीनियम उन्निस सो उन्निस आया इसमें बिसिकली उत्तरदाई साशन के बारे में बात काम करना शुरू कर दिया अब इस जित के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं विश्यों को जो सब्जेक्ट होते थे उनको पहली बार दो भागों में केंद्रिय और प्रांतियों में बाट दिया गया कुछ पे जो है केंद्र सरकार राज करेगी और कुछ पे प्रांतिय सरकारों को पावर होगी प्रांतों को अगेन क्या कर दिया गया द्वैद साशन में बाट दिया गया कि कुछ प्रांतों पदती जो थी इसका देखे और भी जादा विस्तार कर दिया गया एक नई पूस्ट की जनरेट किया गया भारती उच्चा युक्ती नियुक्ती हुई और जो प्रांतों के हस्तानतरी विश्य थे उन पर सच्छिव का नियंद्रन थोड़ा सा कम कर दिया गया अच्छे कासी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी यहां पर हमारा जो अंसर भी हो जाएगा निश्कुष्चिन की बात करते हैं पूछा गया है कौन सा अंदोलन मात्मा गांदी से संबंदित नहीं है तो बहुत आसान कुष्चिन है सवीने वग्या अंदोलन असायोग अंदोलन काकुरी कांड नहीं है देखे जो ट्रेन रोबरी थी इसको काकुरी कांड कहा जाता है यह हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोशेशन एचारे के द्वारा की गई थी जो प्लान बनाया गया था वो मीनली रामपरसाद बश्मिल और अश्वाक उल्ला खाने बनाया था इसमें जो डेथ पैनल्टी मिली थी वो रामपरसाद बश्मिल को और रोशन सिंग को और राजेंद्र लहारी को मिली थी उम्र कैद की सज़ा जो है सचिंद्रनात सान्याल को सुनाई गई थी ठीक है ध्यान रखिएगा नेश कोशन के तरह बढ़ते हैं देखे कुछ और कुछ उन कुछ नेश कर्वादी नेटा है जिन्होंने ये कहा था कि हमारा उद्देश्य जो है आत्म निर्भरता है बिक्षावर्ती नहीं है देखे इस तरह के जो नेशनलिस्ट स्टीट्मेंन थे जनरली वो जो गरम दल के नेता होते थे उनकी तरफ से आते थे और चुकि कोश्चन में आपको सभी गरम दल के नेता दिये गए हैं तो थोड़ा सा कोश्चन टफ हो जाता है हाला कि ये बाल गंगादर तिलक के द्वारा जो है बोला गया था केसरी तो जो है मैंने आपको बता दिया तो दो नाम याद रखेगा शेरे पंजाब और पंजाब केसरी ठीक है निक्ष कुश्चन की बात करते हैं कौनसी वो पुस्तक थी जिसमें निश्क्रिय विरोध यानि के पैसिव रसिस्टेंस को जो है प्रजेंट किया गया था इसका प्रतिपादन हुआ था तो अरविंद घोष की एक पुस्तक थी जिसका नाम था वंदे मात्रम इसी में दरसल पैसिव रसिस्टेंस को जो है प्रतिपादन किया गया था सीज का अंसर हो जाएगा हिंद सवराज की बात करें तो यह मातमा गांधी की एक पुस्तक है इंदिया डिवाइड़ के बारे में मैं आपको बताओ इसके लेखक राजजंदर प्रसाद है और जो टेररिस्ट बूक है यह दरसल दिली मुखरजे के द्वारा लिखी गई है ने लोगों की भागिदारी पर ठीक है कॉंग्रिस आंदोलन की रणीतियों पर यह भी ठीक है तो दरसल यहां पर जो आपका ई है वो आंसर हो जाएगा पर डी में उप्यूक्त सभी दिया गया है तो डी आंसर हो जाएगा निश कृश्चिन की बात करते हैं लखनो अधिवेश हो को भुला कर साथ चलने की बात की थी इस सम्झोते में झांग्रिस ने रिलिजियस माइनोर्टी का जो निरवाचन पदती ठीक है उसको एकषप्ट कर लिया था और लीक ने भी कहा था ठीक है इंडिया की आजादी का जो मॉंट है जो फोने इसमें हम पार्टिसिपेट कर ठीक है निश्कुषिन की बात करते हैं अध्यात्म ज्यान के विश्य में जो नचिकेत और यम का समवाद है वो किस उपनिशत से प्राप्त होता है आसान है कठोपनिशत कई बार पूछा जा चुका है पेपर में फिर पूछा गया चंद्रगुप्त दित्ये जिनको विक्रमा दित्ये भी कहते थे उनके नवरतनों में से कौन जो है वास्तुकार थे ठीक है तो शंकु जो है वास्तुकार थे ध्यान रखेगा निश्कुषिन की बात करते हैं इसके लावा अच्छे मैं आपको बता देते हूं कि उनके नवरतनों कौन कौन थे उनके नाम क्या थे वो क जादुगर थे और घटक पर ये एक कूट नितक थे चलिए निश तेखिए कौनसे जो शहर है वो किस नदी के किनारे बसे हुए है इसके बारे में कुछिन पूछा गया है तो जो अलम गिरपूर है तो यह यमुना नदी पर नहीं हिंडन नदी के किनारे है दैमाबाद गोद मिलित नहीं है यह पूछा गया है तो देखिए आपको बताना है यहाँ पर यह आंसर आपका हो जाएगा ठीक है निक्ष कोशन की बात करते हैं कि नालंदा विश्विध्याले के बारे में निमलेकित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है तो देखिए हमें इसके बारे में लेखन से ही पता चला है तो नहीं। चीनी तिर्थ यात्रियों के लेखन तो पता चला है बात ठीक है लेकिन ज़िस, आहिसे लेकिन में प्राज़वν्षोंुš लेकिन गुप्तकाल के भी अभिलेक नत्रक्रट के अभिलेकर हैं प्रधम के ? प्रज्व dairy यातरी जो हुएल सांग था उसने हाँ पर अध्यन किया थीक बात है वो धर्म को यहां से चीन जापन और दक्षन पूर वेशा में पहलाने के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार था यह भी बात ठीक है तो जो ऑप्शन हो जाएगा हमारा वो ए आंसर हो जाएगा मुहमद मासूम यह भी बात ठीक है तारीक के यामनी देखे यह उत्वी ने लिखा था तो यहीं हमारा जो है आंसर हो जाएगा निश्कुशन की बात करते हैं पूछा गया है कि एक कथन है यह किस से रिलेटर है कथन यह है कि जो अनुगरई राजा होता है उस पर हमेशा इ 508 को हुआ था सही बात है पूरा नाम नसरुदीन मुहमत था यह भी ठीक है राज्जी अभिशेक 30 दिसंबर 1530 आग्रा में हुआ था ठीक है मौलाना महसी अल दीन रुहेला और मौलाना इलियास ने इसको शिक्षा दी थी ठीक बात है तो यहां से जो मारा ऑप्शन नंबर पूछा गया है कि निमलिक खित में सहां चाहां का पुत्र कौई नहीं है था दरसल मुमताज से सहां चाहां को 14 बच्चे हुए थे यानि कि किसी विक्ति ने जीवन के 14 साल सिर्फ बर्थ देने में ही गुजार दिये और इन में से साथ बच्चे जो थे वो बच्च्पन में मर गए थे साथ जीवित रहे थे जिसमें से चार लड़के थे और तीन लड़का थी जो चार लड़के थे उनके नाम क्या क्या थे दाराशिको शहर सूजा और ओरंग जेप ठीक है इसके बाद मुराद बक्ष ठीक है तो इसके बाद एक आदलशा मतलब आंसर नहीं होगा अच्छा लड़के नाम भी एक बाद जान लेते हैं जहा आरा रोशन आरा और गोहर आरा ठीक है चलिए निश्कोषिन की बात करते हैं बिहार का पूर्णिया और जो सहरसा जीला है कोसी वाला छेतर जो पड़ता है उसमें मुख्यता कौन सी मिट्टी देखे पाई जाती है ठीक है तो खादर मिट्टी मिलती है निश्कोषिन की बात करते हैं कि देखे कुछ चरागा दिये गए है और किस राज्ये में उसको क्या बोला जाता है ये दिया गए है आपको सही आंसर जो है बताना है पहल गाम जम्मो कश्मीर ठीक बात है बगियाल या इसको बुगिया ठीक है खजियार हिमात्रप्रदेश में है सही बात है आंसर हो जाएगा हमारा ठीक है चालिए निश्कोषिन की बात करते हैं भारत का सर्वोच परवत शिखर माउंट गौडविन ऑस्टिन है ये कहां पर है ये आपको बताना है तो देखिए ये है कारा कोरम श्रेणी में दरसल ये भारत का सर्वोच परवत शिखर माउंट गौडविन ऑस्टिन इसको केटू भी कहते हैं और ये जो पाक अधिकरत हमारा जम्मु कश्मीर वाला एरिया है वहाँ पर जो कारा कोरम श्रेणी है वहाँ पर अवस्तित है इसकी जो उचाई है वो करीब 8,611 मेटर है ठीक है तो ध्यान रखेगा आंसर हमारा यहां से क्या हो जाएगा ए हो जाएगा नेश्कुष्ण की बात करते हैं पूछा गया कुछ जंजातिया दिये गई है राज्य दिये गए है कौन सा जोड़ा सही मैच नहीं कर रहा है तो मंगियार मंगियार देखिए राजिस्थान म gouan में है सही बात है Wert Kranja ज Jia nay देखिए राव जोण सारी कि देखियो उत्राम में निमास करने वा एक कृश्यक जन जाती है पनियन में घौनियन में है सही बात है एका राज़ा हो जाएगा C हो जाएगा चालिए नेक्स कोश्चन है कि बिहार में जो गंगा नदी परवेश करती है तो किस जीले से करती है तो ये भोचपूर से करती है important question एक बिहार के लिए नेक्स कोश्चन पूचा गया है अगर 2011 की जनगर्णा की बात करें तो कौन सा उप जीला है और अगर नियूंतम जनसंक्या घनतव की बात करें तो यह है कैमूर। ठीक इससी आंसर हो जाएगा। निश्कोषिन की बात करते हैं कुछ जल प्रपात यानि के जो आपके सामने हैं वाटर फॉर्स दिये गए हैं और नदिया दिये गई हैं। यह कौन सा जोड़ा सही नहीं है आपको यह बताना है। तो जो गो काक है तो यह कहां पर है। यह देखे कावेरी नदी पर नहीं है। यह घाट प्रवा नदी बेल गाम करनाटक में है। डुडुमा मचकुंड नदी कोरापुट उडिसा में है। दूदसागर मंडवी नदी करनाटक और गोवा की सीमा पर है। चुलिया चम्मल नदी राजिस्थान की सीमा पर है। ठीक है। तो यहां से यह आपका आंसर हो जाएगा। निश्विशन की बात करते हैं। तेल ज जो बताता है कि यहां पर देखिए तेल अच्छे तरीके से ट्राप हो रहा होगा। तो दर असल इस कुष्च्छन को पिक्चर के माधियम से समझते हैं। तभी यह हमें सपस्ट हो पाएगा। तो इसको बोलते हैं। यह देखिए जो उल्टे वी का शेप होता है। इसको उल्टा है तो एंटी क्लाइन बोलते हैं। और जो सीरे वी जैसा शेप होता है घाटी जैसा इसको सिंक्लाइन बोलते हैं। तो यह जो एंटी क्लाइन होता है यह पेट्रोलियम के ट्राप के लिए सबसे बेस्ट होता है। कैसे इसको भी हम एक पिक्चर के माधियम से इस मैं आपको दिखाया हूआ है छोछ एक अे है Hazard एम इसमें आप देखेंगे त Popular ब्लाक कलर से उत्जा coming दिखाया गया है जिया है और क्या है इस ओपर गाया है जिखे साविया यहां उल्ग रहती है तूपर गॉल किहीं जिगी है एक बनाप रहती है कालने के लिए ठीक है पिक्टर से आपको क्लियर हो गया अब वापस चलते प्रश्न की और तो अब हम देखिए यहां पर हमारा कौन सा अंसर हो जाएगा एंटी क्लाइन यह क्या है मलेशिया है ठीक है यह यलो कलर से दिखाया गया यह बोर्णियों है ठीक है और यहां पर आप दिखेंगे तो यह बुरुनई है ठीक है तो यहां से आपको पता चल रहा है यह चोटा सा द्वीप है जो तीन पार्टों में जो है विभाजित है तो इसको थोड़ा स से तो पारेविकिर निजिज कुछागा है कौुछा गया है कौन सा कथन गया नहीं है तो खांगा कुछा गया है प्रची पानी और धुञा धाचल प्रपार में यह जो भी प्रफ दिए यह तीनों इसटिंट में है लेकिन पहली है कुछी में यह आसे क्योंकि गलत पूछा गया है तो अजय दिए हमारा आंसर हो जाएगा निष्करीशन की बात करते हैं कि महासादर हैं उनमें दूसरा सबसे घहरा यह कॉन सा है तो श्धित का तो अजया हो जाएगा धारत के कॉन से पिलीज आते हैं, जось को पष्चिमी विक्छोब पी कहते हैं, और अगर मैं इटीरा का एक रराफ सा मैप आपको बना के दिखा हूँ, चीक है, तो यानिके ये कौन सा लोगर हो गया भारत का उततर पष्चिमी एरिया हो गया। इसी एरिये में देखिये, इन पक्षी में विक्षोबों की वज़े से बारिश होती है, तो यहां से जो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तरपशी में, यानि के D. नेक्स कोशन की बात करते हैं, वो तत्वर जिनकी पर्माणु संख्या और द्रव्यमान संख्या तो अलग-अलग हो, लेकि नाभिक में न्यूट्रोनों की संख्या समान हो, तो उनको क्या बोलते हैं, तो आसाने देख के पता चल रहा है, सम न्यूट्रोनिक, इसकी इंग्लि दातु कौन सी है, तो लीटियम जो है सबसे हलकी धातु है, और ओस्मियम जो है, वो सबसे भारी धातु है, तो ए हमारा यहां से आंसर हो जाएगा, निश्खुशन की बात करते हैं, पूछा गया है कि नसायन विज्ञान में क्वांटम सिध्धान की खोज, किस विज्ञान आंसर, निश्खुशन देखिए, कुछ परदार दिया गया है, उनका उपयोग दिया गया है, आपको जो है, जो गलत है वो बताना है, ठीक है, तो बैनर ड्रिल, प्रती हिस्टीमिन, ये सही बात है, कार्बन टेट्रा कलोराइड, तो देखिए, अगनी शामक के रूप में यानि कि फायर को रोकने के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, फ्रेयोन एक प्रतिशीतक यानि के रूप में और टेट्रा एथिल लेट, एक एंटिनॉक एजट के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है, तो आंसर हमारा यहां से क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, नेक्सक्रिशन की बात करते हैं कि उन्लेकित में से कौन सा इक सुम्मिलिक नहीं है? डॉब्सन का प्रयोग क्या होता है? तो देखे और जोन पॱ्ष की मोटा ही नापने में होता है क्योसैक? क्योसैक देखें आदरता नहीं नाता यह जल के बहाव की दर्गो नापता है डेसिबल धवनी की प्रबलता की इकाई है और समुदरी मील नौसेना संचालन में दूरे की इकाई है इसको नौटिकल मील से भी कहते हैं जो यह माल लिजे भारत की टट रेखा है इससे अगर आप 200 की दूरी पर जाएंगे तो जो 200 नौटिकल मील होता है इस पर तरसल जो कंट्रीज होती है उनका थोड़ा सा जादा राइच जादा अधिकार होते हैं ठीक है वहीं अगर हम सिर्फ एक इतना वाला एरिया लेले जो जो है इसको हाई सी बोलते है या ओपन सी बोलते है इन पर जो है अंतराष्ट्य कानून लागू होते है ठीक है थोड़ा सा ध्यान रखेगा चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं पूछा गया है कौन सी अधिश राशी है अधिश मतलब स्कीलर कौंटेटी कौन कौन सी है देखें दो परकार की राश्या होती है एक सदिश एक अधिश सदिश राशों में आपको डारेक्शन का भी ध्यान रखना होता है अदिश में direction का कोई काम नहीं होता तो सदिश राश्य में होता वीग, सम्वेग विस्थापन बल, तवरण और आवेग अदिश राश्य जो होती है उनमें होते है उर्जा, आयतन, कारिये दाब, दूरी और चाल तो यहां से जो हमारा answer निकल के आजाएगा, वो जाएगा C, निश्वेशन की बात करते हैं कौन सा योग में सही सुम्मिलित नहीं है विदूद बल्प, ये क्या करता है विदूद उर्जा को उश्य में उर्जा और प्रकाश उर्जा में बदलता है सही बात है, ये तो हम रोजी देखते है मुंबत्ती, प्रकाश उर्जा को धमने उर्जा में बदलता है एक दमी गलत है, कोई भी बता देगा है न, तरसल ये क्या करती है ये रसाइनिक उर्जा को प्रकाश और उसमें उर्जा में बदलती है सितार यांत्रिक ओजा को धवने ओजा में बदलता है सही बात है विधुत मोटर ये क्या कहता है विधुत ओजा को यांत्रिक ओजा में बदलता है सही है इसके लावब दो ओजान लीजिए एक पूछा जाता है डाइनमो ये दरीजसल यांत्रिक होजा, यानिके मकानिकल जो एनरजी होती है, उसको विद्ध ओजा, इलेक्ट्रिकल एनरजी में बदलता है मायक्रोफोन, मायक्रोफोन धवनी होजाओ को विद्ध ओजा में बदलता है इसको ध्यान रखेगा, ह variables पर यह से बिज़े की बात करते हैं मनुस्या की आंख में किसी वस्तु का प्रत्रविम, पर बनता है, उसको कहते हैं, हिंदी में दृष्टी पटल और इंग्लिश में इसको रेटिना कहते हैं पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है ठीक है तो देखिए आपको बताने किसी लेंश की छमता उसकी फोकस दूरी का विद्गरम होती है तो सही बात है विदूद आवेश का SI मातरक MPR यह देखिए गलत है क्योंकि SI मातरक के अगर बात करें तो यह कुलाम होता है विदूद बल में जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है सही बात है और हमारा जो आंसर हो जाएगा वह जाएगा यहां से बी निश्कुष्ण की बात करते हैं कौन सा जोड़ा सही नहीं है ठी मोरी कल्चर सहतूत की खेती सही बात है अर्बोरी कल्चर रक्षो और जार्यों की क्रशी यह भी सही बात है पॉमोलोजी तो पपिता की नहीं यह फलो की यानिके फ्रूट्स की खेती होती है विटी कल्चर अंगूर का उत्पादन सही बात है आंसर हो जाएगा C निश्कु कौन सा भाग हमारे शरीर का सबसे कठोर भाग है तो जो तातों का एनमल होता है ये सबसे कठोर होता है ठीक है विटामीन ऐसे हैं जो गुलनशील है चारो का नाम याद रख लीचेगा तो आंसर निकालना आसान हो जाता है A, D, E, K यह चार विटामीन वहीं जो B और C है वो क्या है जल में गुलनशील विटामीन है तो यहां से जो हमारा आंसर है वो निकल आएगा E ठीक है की बात करते हैं कि कौंसा योगर पर सही सुम्मिलित नहीं है तो दूद शक्रा इसको लक्टोज यह बात ठीक है तो गुलकोज हो जाएक़ और चीनी में रेख शुक्रोज यह भी ठीक हो जाएक है निश्कोषिन की बात करते हैं कि निमली कित्मे से कौण सा तत्व हमारे शरीर में अमलीता तथा चारक्ता की भी संतुलन को जो है बनाए रखता है ये हैं फासफुरस द्यान रखेगा निश्कोषिन पूछा गया है कि कौण सा कत्तल सही सही नहीं है रखते समोर की जो खोज है वो कॉल लेंडिस्टीर ने की थी ये बात सही है लाल रखत कनिकाई अस्ती मज़ा में बनती है ठीक बात है मेडूला ओबलागाउटा ये मस्तिक्ष का सबसे बड़ा भाग होता है गलत बात है क्योंकि जो सेरिब्रम होता है वो सबसे बड़ा भाग होता है हाइपोथेलेमस अगर मस्तिक्ष का भाग है ये बात भी ठीक है तो जो ऑप्शन हो जाएगा सही हो जाएगा सी निश्विशन की बात करते हैं कि किसकी सापना जो है सबसे बाद में हुई है कुछ ऑगनाइजेशन आपको दी गई है और आपको बताना है इन में से जो सबसे बाद में कौन सी ऑगनाइजेशन आई है पहले सब की एक एक करके एर देख लेते है बॉम्बे एसोशेशन इसकी जो स्थापना थी दादा भाई नेरोजनी की और ये की 1852 में पूना सारवजनिक सभा तो देखिए इसकी जो स्थापना है 1870 में बिटिश इंडिया असोशेशन तो ये हो जाएगी 1851 बंगाल में थी मदरास महाजन सभा तो ये देखिए जो हमारी है 1884 में यहाँ से देखिए सबसे बात में कौन सा हुआ पर 1884 बाला हुआ है तो दी हमारा आंसर हो जाएगा ठीक है निश्कोशन की बात करते है कि निमलेखित में से कौन सा सही सुम्मिलित नहीं है कुछ पुस्तक दी गई है उनके लेखक दिये गए है आपको जो है गलत बताना है तो देखिए जो संगर्ष की हो रहे है जया परकाश नारण ने लिखिए सही बात है इंडिया स्ट्रगल फूर इंडिपेंडनेस बिपिंग चंद्र ये भी ठीक बात है नेशन इन मेकिंग एस एन बेनर जी ये भी बात सही है एन इंट्रोडक्शन टू दी ड्रीम लेंड ये देखिए जो पुस्तक है ये भगत सिंग की है इंपोर्टन है ध्यान रखिएगा तो यहां से जो माना आंसर है वो डी हो जाएगा चलते नेक्स कुशन की हो पूछा गया है कि निमन में से किसने भारत के अज़ाध होने से पहले तक केंदरी legislative assembly में अध्यक्ष रहे थे और जब भारत की आजादी हो गई थी उसके बाद लोक सब आके प्रतम अध्यक्ष के रूप में ये 1952 से लेकर 1956 तक रहे थे इसके अलावा देखिए एक और important fact है 1937 से लेकर 1946 तक ये बंबई प्रांथ की जो legislative assembly थी उसके भी अध्यक्ष रहे थे ठीक है तो answer हमारा क्या हो जाएगा ए हो जाएगा चलते निश्क क्वेश्चन की ओर 14 जड़ाई 1942 को वर्धा में हुई Congress की समीते की पैठक निमने में से किसने भाग नहीं लिया था ठीक है तो देखिए वर्धा में 14 जड़ाई 1942 में हुई Congress समीती की जो पैठक थी उसमें मौलाना अभुलकलाम आजाद सुरुजनी नैडू, जभारलाल नेरू वल्लभाई पतेल, डॉक्टर राचंदर पशाद पट्टाबे सीपता मरया जीवी पंद, प्रफुल चंदर घोष सेद मेहमूद आसफ अली जेबी करपलानी मातमा गांदी आदी नेताओ ने भाग लिया था, सबके नाम आपको याद रखने की आवशकता नहीं है, थोड़ा सबस आइडिया हो, ध्यानी रखेगा, सुभाष चिंद्र बोस ने इसमें भाग नहीं लिया था बात करते हैं कि जब गांदी और इर्वन मिले थे तो दो मातमाओं की संग्या उनको किस ने दी थी देखे 5 मार्च 1931 को गांदी और इर्वन के मद्दिक समझोता हुआ इसमें गांदी जिले का हम सावी ने अवग्या अंदोलन रोग देंगे अगर आप हमारी मांगे मान लो तो लेकिन इसी जो है समझोते में वो फास्यों को जो है हमारे वीर जो कांती का रहे थे उसको रुकवा नहीं पाए थे इसको लेकर इनकी आलोचना भी हुई थी तो जब यह दोनों लोग मिले थे तो जो सरोजनी नैडो थी उन्होंने इनको दो मात्माओं की संग्या जो है दी थी तो यह हमारा आंसर हो जाएगा नेक्स क्यूशन की बात करते हैं कुछ घटनाय दी गई हैं उनके सामने उनकी डेट दी गई है जो गलत है वो आपको बताना है ठीक है डांडी मार्च का प्रादम 12 मार्च 1930 सही बात है गांदी एर्विन समझो था 5 मार्च 1931 ठीक है साइमन कमिशन का आगमन तो यह देखे तीन फरवरी 1928 को आये थे ठीक है बाराच छुड़ा अंदोलन का प्राब्रम 9 अगस 1922 यह भी ठीक है तो हमारा जो ऑप्चन है वो जाएगा C निश्कोशन की बात करते हैं जमनालाल बजास को बिटिश सरकार द्वारा उपादी दी गई थी जिसको उन्हें असयोग अंदोलन के टाइम पे वापस कर दिया था आपको इस उभादी का नाम जो है बताना है तो दरसल राय बादुर की उपादी इनको दी गई थी और साथ में केसर एह हिंद की उपादी गांदी जी ने भी वापस कर दी थी इसको भी त्यान रख लीजेगा नेश कोशन की बात करते हैं सिटमबर 1946 में ते भागा आंदोलन की जो शुरुवात हुई थी कहा हुई थी आसान कोशन ने बंगाल में हुई थी नेश कोशन इश्वर का जो राज्य है वो तुम्हारे भी तरह यह जो फेमस स्टीटमेंट है यह किस से संबन दीत है तो यह संबन दीत है टॉल स्टॉई से ठीक है और टॉल स्टॉई के इस वाक्ये से जो है गांदी जी काफी प्रभावित हुए थे और यह उनके अहिंसक अस्वयोग आंदोलन का आधार भी बना था next question 72, British Asurakin के दोरान बिहार और उडिसा को बंगाल से किस वर्ष जो है अलक कर दिया गया था तो देखें、 1922 माच को जो है बिहार और उडिशा को बिटिश शाषन के दोरान बंगाल से अलग कर दिया गया था और बाद में उडिशा भी बिहार से सेपरेट होकर एक अलग प्रोविनेंस बन गया था और ये बना था 1 अप्रेल कब 1936 ठीक है तो ध्यान लखेगा दोनों डेट निश्कोशन की बात करते हैं निकैया और बवक कफेला इन नगरों की स्थापना किस ने की थी तो देखे इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए यानि के सिकंदर निश्कोशन की बात करते हैं सही सुम्मिलित नहीं है वो आपको बताना है तीक है option क्या है भी हमारा answer हो जाएगा भारतिय प्राग इतिहास को उद्गाटित करने का श्रे किसे जाता है देखिए जो दोक्टर प्राइम रोज नामक एक अंग्रेजी वेग्यानिक थे उन्होंने दरहसल 1842 में कहां से करनाटक के जो रायचुर जिले में लिंगसुर नाम की जंगा थी इसको थोड़ा सध्यान रखिएगा यहां पर क्या किया था प्राग इतिहास को जारों की खोच की थी तो यह जो डोक्टर प्राइम रोज है इन्हीं को तरहसल भारत्य प्राग इतिहास को उद्गार्टित करने का श्रेय जाता है यह हमारा अंसर हो जाएगा नेश कुश्यन कौन सा विश्विध्याल है जिसमें चीनी आत्री हवेन सांग ने अध्यन किया था तो देखिए हर्षवर् के दर्बार में आया था और इसने देखिए नालन्ना में जो है इस्टडी की थी इस समय यहां के जो कुल्पती थे वो ते शील भद्र देर साल तक यह नालन्ना में रहा था और योग सास्त्र का अध्यन किया था यह आंसर हो जाएगा निश्विषिन की बात करते हैं बहुत साली जंगाएं जैसे आंदर परदेश के वेंगी में जैपाई पेटा अम्रावती बटी पोलू नागरजन कॉंडा और गोली जैसे कई स्टूप स्थाल हैं अम्रावती में एक महाचेत्य हैं कई मूर्तियां हैं जो आप कहां रखे गए हैं जैसे चिन्नी संग्राल क्यूंकि काफी जंगा उस खोस शुमिलत नहीं बताना है आपको फिरोष्ट चीन बदगान फिरोष्ट लॉच्ञा विए भी सही بात दिवयनरियासत यह लाउदिन खिल में और टाइम और वियास्यल विभा था तो यहीं जो ड है आपका अंसर हो जायता लोगते साхे 25 सू फ़लो की गुणवत्ता को सुधारने के उपाई किये थे तो देखिए फिरूद शाय तुगलक की बागवानी में काफी रूची थी और इसी वज़े से दिल्ली के निकट बारा सो नए फ़लो के बाग भी लगवाए थे और उसी ने देखिए बागों में फ़लो की गुणवत जईना dots का में मुछने के लिए फ्रन और इसका में मुझे बाद से भारत में मुसलिम शक्ती की स्थापना शुरुत हो गई थी बास耶ण का मुझे मुझे न गाटिए पी लेना आपशलो को samples खानवा को जो यूद हुआ था यह हुआ था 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 धान रखेगा तो यहां से जो हमारा आंसर है वह कौन सा हो जाएगा तरायन का दित्ते यूद्ट करना और सूफ सही सुमिलT करना है तो जो आखिय रहा करproduct 생각 है तो जो मंखबर है रहा है कि तो अक पहलए यह मैं घशा ह कही रही जी सिकंध्रा रहे में हैं बाबर का मकबरा तो यह काबूल में है और जहागीर का मकबरा लाहोर में है तीक है तो यहां से जो हमारा answer यह कौन सा हो जाएगा डी हो जाएगा निश्कुशन की बात करते है 82 देके पधान मंतरी स्ट्रीट वेंडर आत निर्भर निधी योजना जिसको पीम स्वा निधी के नाम से भी जाना जाता है इसकी जो कार्यान वेंड एजन्सी होगी वह कौन होगी आपको बताना है तो सिड़ी इस राइट आंसर नेक्ट वेशन की बात करते हैं आर्थिक सर्वेक्शन 2021 का जो विश्य है वो किसको समर्पित है तो देखे ऑप्शन देखके आप गैस भी लगा सकते हैं जो सभी COVID-19 के योद्दा है COVID-19 वाडियर्स जो है उसको यह समर्पित है पूछा गया है कि 2021 बजट के अनुसार किस परकार कि संभावित आधारभूत संरचना परिसंपत्यों के लिए एक स्कीन जिसका नाम है राष्टिय मुद्रिकरन पाइपलाइन जिसको बेसिकली इंग्लिश में नेशनल मॉनिटाइजेशन पाइपलाइन भी बोलते हैं वो दूसरा किसी बर्योजना को शूरू करने के साथ बहुत सारे जमीन का अधिकरन किया जाता है को जमीन का यूस्त आप कर लेते हैं बागी जमीन जो पढ़ रहती है इस समस्यों से निजात पाने के लिए और साथ में वह वेल्लिव जो कि फसी पढ़ी है पहले से चलिभी पर लोग करने के लिए प्राइविट सेक्टर की पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए सरकार जो है एक स्कीम लेकर आई जिसका नाम है राष्ट्य मुदरीकरन पाइपलाइन इसमें दरसर जो पुरानी योजना है वर्ड बिध्यान दीजेगा जो पहले से चल रही थी किसी वज़े से अटक गई थी जिनको ब्राउन फिल्ड योजना है कहा जाता है इसके लिए जो है लाया गया था ग्रीन फिल्ड परियोजना वह को थी जो नए सिरे से एक दम बनती है उनके लिए जमीन नहीं ली जाती है मशीन री होती है सारी जितनीवे पर्मिशन्स ओती है वो नहीं लेनी पड़ती है वह एक अलग चीज हो गई लेकिन एक राष्ट् पर्मुख चालक जो रहा है बिहार के अंदर वो कॉंसा सब सेक्टर है कै यह पूछा सब्सक्राइब करते हैं जून 2021 में दो देशों की सह अध्यक्षता में प्रथम अरब भारत ओजा संगोस्ती वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से आयुजित की गई वो दो देश कौन-कौन से थे तो वो थे भारत और मॉरेक को चीक है नेक्ट की बात करते हैं जून 2021 में नीती आयुग दुआरा जारी STG 3.0 रिपोर्ट के संधर्व में कौन सा कथल सही है तो देखिए STG 3.2 नीती आयुग की रिपोर्ट में बिहार राज्य को अंतिमवा यानि के 28 वा स्थान मिला है बिहार को परफॉर्मर श्रेणी में रखा गया है सो में से 52 अंक मिले हैं पह जागलपूर है वहाँ पर G.I. टैग मिला है जरदालू आं को तो इनकी जो पहली वनेचे खेप थी जो कमर्शियल इनकी पहली असाइनमेंट थी उसको जो एक्सपोर्ट किया गया है वो किस देश को किया गया है तो यह तेखिए United Kingdom भी आप जो है सही आन सार इसको किया गय है ठीक है निश्कोशन की बात करते हैं हाली में किस राज्य सरकार ने ज्यान कार्य करताओं का समर्थन करके राज्य में नोकरी की संभावनाओं को बढ़ावा देने के लिए knowledge economy mission की शुरुवात की है ठीक है तो दरसल जो knowledge workers होते हैं उनको support करने के लिए यह scheme जो है लाई ग इनकी याद में या इनको बेसिकली इनके बारे में जागरुकता फैलाने के लिए एक अंतराश्तिय दिवस हर साल मनाया जाता है किस दिन मनाया जाता है तो देखे 25 मार्च को यह celebrate किया जाता है और जो 2020 की theme थी इस बार वो थी दास्ता के नसलवाद का साथ में सामना करना है यानि के comforting slavery legacy of racism together चीक है चलिए next question की बात करते हैं किस company ने हाले में भारत में दुनिया का सबसे बड़ा दो पईया charging points लगाने की गोशना की है यह किया ओलाने next question भारत का सबसे बड़ा 100 Megawatt चमता वाला तैरता हुआ सोर उजा संयंतर कहां स्थापित किया जाएगा यह किया जाएगा तेलंगाना में चीक है next question की बात करते हैं 19-20 के दुरान नरेगा योचना के अंतरगत जारे किये गए job card की जो नियून्तम संख्या के मामले में बिहार का कौन सा जेला top है यानि कि नरेगा के अंदर job card जो है वो issue किये जाते है तो सबसे कम card कहां issue किये गए है वो जिला आपको बताना है तो उसमें सबसे उपर है शि हो जाएगा A, 97 के अगर answer की बात करूआ तो ये हो जाएगा D, ठीक है, उसके बाद 98 के अगर में बात करूआ तो answer हो जाएगा आपका C इसके बाद देखिए 99 के बात करो तो again आपका answer है C, फिर आजाईए 100 question पर इसका answer है B ठीक है, इसके बाद 101 101 पर आपको फॉड़ जाहिए इसका एसांamasर हम 102 गले चाहे लगार बीजोग्रमत चाहिए आंसर है 104 यहांने कि सीज का अंसर है और 106 कुश्चन अब देखे देखते हैं 29 जून 2021 को किसने कोचिन बंदरगा से बेपोर और अजिकल बंदरगाओ तक तटिये पोध परिवन सेवा जिसका नाम है ग्रीन फ्रेड कोरिडोर 2 इसकी पहले जलिया पर लोडिंग परिचालन का उद्गाटन जो है किया है यह किया है मनसुक मंड वियाने नेक्स कुश्चन दो जलाई 2021 को किसने 6 प्रोधोगी की नवाचार मंचो का उद्गाटन किया जो भारत में विश्व इस्तरिये प्रतियोगी विर निर्मान के लिए तकनीक के विकास पर फोकस करेंगे यानि कि 6 टेक्नोलजी इनोवेशन प्लेटफोर्मों का हमने उद्गाटन किया है जो टेक्नोलजी डेवलोपमेंट पर फोकस करेंगे इसको उद्गाटन किसने किया है तो प्रकाश जावेड करने ठीक है निश्कोशन पूछा गया है कि कौन से महीने में भारत में COVID-19 के मामले जो है सबसे जादा दर्च हुए थे सितंबर 2020 में निश्कोशन की बात करते हैं वहां चीन में पहले प्रकोप के बाद से COVID-19 ने किस इस्थान को संक्रमित किया यानि कि सबसे पहले चीन में मिला उसके बाद कौन सा एरिया है जिसने जिसमें जो है यह ट्रांस्मिशन हमें देखने को मिला इंफ्यक्ट हुआ दरसल अंटार्क् यह कौन से राज्य में है तो यह बिहार में है इंपोर्टेंट है ध्यान रखेगा निश्कोशन की बात करते हैं कि किस देश ने एतिहासिक पासेवो देल प्राडो बुलवोर्ड और रेटिरो पार्क को युनेस्को वर्ड हेरिटेस साइट का दर्जा दिया है यह दिया है स्पीन ने चीक है निश्कोशन की बात करते हैं 26 मार्च 2021 को किसने दक्षिंड कोर्याई रक्षा मंतरी सुह वूक के साथ मिलकर दिली केंट में एक एंडो कोरियन बाइलेटरल फ्रेंडशिप पार्क का उद्गाटन किया है तो यह देखिए राजनाथ सिंग के साथ मिलकर उन्होंने किया है नेक्ष कुशन की बात करते हैं बजट 2021 के नुसार बिहार के बजट की बात कर रहे हैं मुझुदा कूमकी में तो बात की जाए तो बिहार की जड़ी पी कितनी है यह करीब है 7,57,026 करोड रूपे इसका अंसर हो जाएगा फिटे के बिहार बजट की बात 2% जो है रहा है तो 114 इसका आंसर हो जाएगा 114 का मतलब बी आंसर हो जाएगा ने इस कुशन की बात करते हैं बाते रेलवे के अनुसार कौन सा रेलवे जोन देश का पहला पूरी तरह से विध्यूती क्रत रेलवे जोन जो है बन गया है यह पश्ची मद्य छेतर भी इसक कुपसे बड़ा कोविड केर सेंटर किस सहर में बनाया है तो यह देखिए इंदोर में बनाया है इंदोर में काफी डवलप्मेंट हो रही है भारत ने 18 वर्ष रों के अंतराल में 2020 के एक महीने में देखिए व्यापार अधिशेश यह जो है रजिस्टर किया है कौन से महीन पूछा गया है कि भारत की पहले डिजिटल करना देके होने वाली है तो इसके लिए कितना फंड आवंटेट किया गया है तो करीब 3768 क्रोड रुपे जो है यानि कि 3768 क्रोड रुपे आवंटेट किया गये है नेक्स्ट क्वेशन 6 जुलाई 2021 को किस मेट्रो रेल कॉपरेश ने देश की पहली फास्टेग यूपी आधारित के स्लेश पार्किंग सुवीदा जो है शुरू की है यह कि है दिल्ली मेट्रो रेल कॉपरेशन ने बी आंसर है निश्कोशन की बात करते हैं 26-28 मार्च 2021 तक विनोबा सेवा पर्तिस्थान VSP ने आयूश मंत्राले के साथ मि तक भी आजन किया था आपको बताना यह कहां किया था झुक्ष्ट का का इससा नहीं है तो देखिया रण वसूली आपका revenue नहीं होती है तो यहीं आपका जो है answer हो जाएगा निक्स पूछा गया है कि कौन सा लक्षन है जो एक विकास सील यानि कि डवलपिंग एकोनॉमी में आपको देखने को मिलता है ठीक है तो देखिए क्रशी पर निर्भरता देखने को मिलती है जन संग्या में तेजी से व्रद्धी हो रही होती है विक्सित मानो पूंजी होती है पूंजी निर्मान की उच्छ दर होती है ठीक है तो यहाँ पर देखिए बेसिकली जो है आपका answer हो जाएगा ठीक है निक्स कुष्ण की बात करते है अच्छा एक मैंने आपको बताना है कि मैं आपको कुछ और लक्षन बता देती हूँ एक विकास से लिए अविक्सित अर्थ विवस्ता के लक्षणों में तो प्रति विक्ति आयकादे की निमनिस्तर होता है पूंजी का अभाव होता है जनसंख्या में तेज संव्रती होती है और धोगी पिछड़ा पन होता है बिरोजगानी होती है आर्थिक निरभरता होती है और देके मानव पूंजी का कम विकास होता है है ना पहले में आपको बताए ने developed human capital होता है नहीं जो human capital होता है दरसे उसका कम विकास होता है तो बात की जाते है ने skilled India की कि भाई अपने यूथ को आप skilled India दो उनको वैसी ट्रेनिंग दो जो इंडूस्ट्री की demand है ताकि बिरोजगानी ना हो हमारे हैं जो human है उसको और जादा क्या है skilled करने की बात इसलिए की जारी है तो यहां से जो सही होगा वो दरसल A और B हो जाएगा इसलिए जो आपका answer है वो E हो जाएगा नेश क्रिशन की बात करते है मुद्रा बाजा जिसको देखे money market भी कहते हैं देखे दो तरह की market होते है एक होता है आपका money market एक होता है आपका capital market money market में क्या है short term के लिए जो है पैसा चलता है और capital market में long term के लिए पैसा चलता है यही इन दोनों को differentiate करता है पूछा गया है कि कौन सा जो है इसके अंदर शामिल नहीं है तो जो गैर banking वित्य संस्थान होते NBFC जरसल long term के loan देने में ही यह जादा इंडल्ज रहते हैं तो इसलिए यह money market के अंदर नहीं आते हैं तो आपका जो answer हो जाएगा D हो जाएगा Peer to peer lending के संदम्बे कौन सा कथन सही नहीं है Peer to peer lending क्या होती है Generally जब आपको loan लेना होता है तो आप bank के पास जाते है कई बार क्या होता है कि आप bank को या financial institution के पास नहीं जाना जाते दो लोग है एक का नाम है A दूसरे का नाम है B इसके पास पैसे की कमी है और इसके पास पैसा काफी है अगर यह दो लोग आपस में मिल जाएं तो इन दोनों की इच्छाय पूरी हो सकते है इसको पैसा मिल जाएगा तो इन दो लोगों को मिलाने के लिए जो काम करते है वो प्लेटफोर्म करते है जो पीर-टो-पीर लेंडिंग को सपोर्ट करते है जैसे मान लिए कोई application है जहां पर आप जा सकते हैं और उधारे ले सकते हैं तो इसको बोलते है पीर-टो-पीर लेंडिंग यहां पर काम चलता है अब इसके बारे में statements देख लेते हैं इसमें मध्यष्ट के तोर पर वित्य संस्थान मोजूद नहीं होते सही बात है अभी तो मैंने आपको बताया है उसके बाद इसमें एक online मंच के माध्यम से उधार दाता और जो उधार लेने वाला है एक साथ आते हैं यह भी बात ठीक है यह पूरी तरह से विश्व बैंक तोरा संचले दुदा है यह तो कोई sensory बनता है सी statement का तो यह गलत हो जाएगी अगर पैसा लिया जा रहा है तो रिजर्व बैंक उफ इंडिया उसको रेगुलेट तो करी सकता है तो यहां से हमारा option है वह कौन सा हो जाएगा लरी से से잖아 सब्सक्राइब जैजा और पैसा है किसीन कोई स Similar to' समयार पाती आप गए उसके कंव्ल इसे जाएगा जो बैंकों के पास मांक जमा होती है, डिमांड डिपोजित होते हैं, अभी मेरा पैसा मुझको दे दीजे, मिल जाएगा, इसके बात कौन सा आता है, बैंकों के पास बचत जमा, जो सिविंग डिपोजित होता है, थोड़ा टाइम लगता है उसको लेने में, ठीक है, हाला कि तो मिली जाता है फिर बैंकों के पर सामवेदिक जमा जो टम डिपोसिट होते हैं अब आपने बोला मेरा एक साल के लिए है पात साल के लिए तो उसकी जो सीमा अवधिया उसको पूरा होने पर ही मिलता है या तो आपका कुछ फाइन कटता है तो सबसे ज़र लिक्विड होती तो जो जन्ता सरकार थी उनके द्वारा नेक्ष्ट कुछ स्टीटमेंट्स दी गई है आम तोर पर जो पारस्तिकी तंत्र होता है ठीक है उसमें कई परस पर विबन खाद श्रंख्राय होती है ये बात बिल्कुल ठीक है एक फूड वैब होता है ठीक है उस माल लिजे ये ए फीचह जो तेट फाइटो प्लेक्टोन उसका कम होता है जो कि ऊंपर कौन को सकती शार्क डॉल्फिन हो सकती इनका तोingersowrey होता था कि सहीं रहीं 있다고 keeps स्टेटमेंट से ध्यान रखिएगा नेश्ट की बात करते हैं कि जो हमारा ग्रीन ट्राइबूनल है उसका जो अधिकार छेत्र है है उसका जो जुर्सिडिकेशन है वो किसके ऊपर नहीं है तो देखें वन संद्रक्षन अधिनियम सही बात है परियावलन संद्रक्षन अधिन अधिनियम यह ठीक है और सावजनिक देता बीमा अधिनियम यह ठीक है लेकिन आपदा परबंदन अधिनियम पर देखें इसका कोई जुर्सिडिकेशन नहीं है तो यह हमारा जो है आंसर हो जाएगा पूछा गया है कौन से भारतिया मुद्रा व्यापार का अंगर नहीं है इंडियन करंसी ट्रेडिंग का पार्ट कौन नहीं है यह आप से पूछा गया है तो देखें मुद्रा व्यापार सयोग ने दी करंसी ट्रेडिंग कोपरेशन फंड जो होता है यह दरसल मुद्रा माजा से रिलेटेड ना होकर विदेश व्यापार से रिलेटेड है ठीक है तो यही आपका अंसर हो जाएगा निश्कुषिन की बात करते हैं 1664 में अंग्रेजों की जो पटना फेक्टरी था उसका प्रधान कौन था तो जो आप चौना आसान सा कुष्यन है निश्कुषिन की बात करते हैं कि पूछा गया है कुछ साशक है उनके सूबेदार है आपको सही बताना है तो देखिए इसका जो जाएगा यह सही है फिर देखिया निश्कुषिन की बात करते हैं 500 depths granting 1977 मात्मा घांदी मोति हारे किससे पहंचे थे पहुंचे थे इन में में जो काफी लोगों के साथ पहुँचे थे यह आंसर हो जाएगा कमें सेक्षिन में बताईएगा कि कौन-कौन से उनके नाम थे निए 135 मोतिहारी पहुचने के बाद मात्मा गांदी ने सबसे पहले किस गाउं का जाय जालिया तो यह था चंद्रहिया तो बी आंसर हो जाएगा ने दिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने गांधी जी को मोतिहारी से चंपारण के और बढ़ने वाले उनके अभ्यान को तुरुंत रोकने का आदेश दिया था तो यह आपका 136 इसका अंसर हो जाएगा WB हैकॉच यानि के बी नेक्स कुश्चन की बात करते हैं चंपारण में कि किसानों को नीलना उगा पाने की दशा में कौन सा कर देना पड़ता था देखिए लगान के अत्यरिक्त भी करीब 46 परकार के टेक्स जो है किसानों को देने पड़ते थे एक ही इस परकार का गयात कर था वह था अभवाव यह गैर कानूनी था लेकिन फिर भी किसानों से वस सफरपूर में नेक्स नेक्स क्वेश्चन देखिए जो ब्रतानी मालिक है वो गांधी को अपना दुश्मन मानते है स्वाभाविक है लेकिन जो गांधी है वो रयतों के मुक्तित आता है यह कथन बेतिया के किस उप प्रभागी न्याइधीश का है ठीक है तो उसका नाम थ समीति इसकी अध्यक्ष कौन थे तो इसकी अध्यक्ष देखे FG स्लाइट थे ठीक है नेक्स कुशन की बात करते है 141 की चंपरण करशी जान्च समीति के सदस्य कउन कौन थे तो देखिए इसका इंचर हो जाएगा नेक्स कुशन की बात करते हैं 1906 में किसने पूर्वी भा पारण दोनों से हुआ था यह आंसर हो जाएगा निश्ट कुशन की बात करते हैं पटना में नखास ताल में नमक सत्यागरा किसकी अधीन हुआ था अंबिका कांत सिन्हा के अधीन ए आंसर निश्ट कुशन बढ़ हिया ताल विद्रो बिहार में कहां पर हुआ था यह हुआ था मुंगेर में चीक है नेक्स कुशन की बात करते हैं अठारो सो तीस में पटना में कौन सा विद्रो हुआ था यह हुआ था देखे वहावी विद्रो ठीक है ध्यान रखेगा इसको वहावी विद्रो को next question की बात करते हैं कौन सा जो है सही सुम्मिलित नहीं है तो वहभी आंदोलन तो देखिए इनायत अली और जो है आपके विलायत अली ठीक है फिर बोयज असोशियेशन ठीक है उसके बाद यह दिये गए है तो यहां से जो है आपका आंसर जो है यह हो जाएगा आप मुझे य निश्करिशन के बात करते हैं जो वहाबी आंदोलन है उसका सवरूप कैसा था तो देखिए इसका सवरूप धार्मिक भी था एक यह कोसमें ने जाम दिया था ठीक है तो मुझफर बमकांट कौन-कौन राजाएंगे परफुल चाकी और हमारे खुदी नाम बोस ठीक है तो यह हमारा जो है आज का यहां तक वीडियो था और इसका भी जो है यह आंसर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन का जो मैंने कमेंट सेक्शन में आप से आंसर पूछें उनको जरूर बताईएगा इसी तरह अंगीज होके पढ़ाई होती है दो तरफ से एक तरफ से नहीं होता है और ध्यान से इन वीडियो को सुनिए बार बार रिवाइस किए जितने जादा क्वेश्चन की आप प्राक्टिस करेंगे जितने जादा क्वेश नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीचेगा तो आज के लिए बस इतना ही नमश्का